नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के शो डेली राउंडअप में। पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह से कप्तानी छीनने के बाद चरणजीत सिंह चन्नी ने आज मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। चन्नी के साथ साथ विधायक सुखजिंदर सिंह रंधावा और ओम प्रकाश सोनी ने भी राज्य के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। आज के डेली राउंडअप में हम बात करेंगे केंद्र के खिलाफ जारी शिक्षकों के प्रदर्शन, पंजाब के पहले दलित मुख्यमंत्री के रूप में चरणजीत सिंह चन्नी की शपथ और यूपी में फैल रहे जानलेवा बुखार की। उससे पहले एक नजर डालते हैं आज की खास सुर्खियों पर। अस्थायी नियुक्ति को लेकर शिक्षकों का केंद्र के खिलाफ प्रदर्शन। पंजाब को आज मिला दलित मुख्यमंत्री, शपथ के बाद चरणजीत सिंह चन्नी ने संभाला कार्यभार। कर्नाटक के मुख्यमंत्री को जानलेवा धमकी देने के आरोप में हिन्दू महासभा नेता गिरफ्तार। यूपी में जानलेवा बुखार की अब तक नहीं सुलझ पाई गुत्थी, कई लोगों की मल्टीपल ऑर्गन फेलियर से मौत। और आखिर में हम बात करेंगे देश में 24 घंटों में कोरोना के तीस नए मामले, दो सौ पंचानवे मरीजों की मौत। सबसे पहले बात अस्थायी नियुक्ति की मांग को लेकर चल रहे शिक्षकों के प्रदर्शन की। केंद्र सरकार के अंतर्गत देश में तकनीकी शिक्षा को सुधारने के लिए चार साल पहले technical education quality improvement programme में लगभग 1400 शिक्षकों की नियुक्ति की गई थी। विश्व बैंक के साथ शुरू की गई technical education quality improvement programme एक ऐसी परियोजना है जिसका उद्देश्य तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना है। आपको बता दें कि परियोजना के चल रहे चरण के तहत विरोध करने वालों को जनवरी 2018 से संबंधित संस्थानों में सहायक प्रोफेसर के रूप में लगाया गया था और यह परियोजना आने वाली 30 सितंबर को समाप्त हो जाएगी। नियुक्ति के समय यह शर्त रखी गई थी कि राज्य सरकारें तीन साल बाद उन्हें अपने कॉलेजों में पक्की नौकरी देंगी, लेकिन लगभग चार साल बीत जाने के बाद भी इन शिक्षकों को अपनी पक्की नौकरी का इंतजार है। आईआईटी जैसे संस्थानों से पढ़ने के बावजूद ये शिक्षक अपने लिए एक अदद नौकरी के लिए सड़क पर उतरने को मजबूर हैं। न्यूज़क्लिक के रिपोर्टर रवि कौशल ने इन शिक्षकों से बात की है, आइए सुनते हैं उन्हें।
बहुत ही बड़ा संकट है कि क्योंकि हम लोग सभी लोग यंग फैकल्टीज़ हैं और पिछले तीन चार सालों में सब लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने शादी भी की और बहुत सारे लोगों की अब फैमिली भी बढ़ चुकी है, दो से तीन चार भी लोग कुछ लोग हो गए हैं। तो अगर इस सिचुएशन में जब कोरोना काल है, जब सरकार कह रही है कि किसी की जॉब नहीं जानी चाहिए और बेरोजगारी एक मुद्दा है, जॉब नहीं मिल रही, नहीं है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स नहीं है, उस सिचुएशन में अगर हमारी जॉब चली जाती है तो हमारे सर्वाइवल पे आ चुका है कि हम कहाँ जाएं।
Technical education quality improvement programme वर्ष 2017 में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय द्वारा ये प्रोजेक्ट लाया गया था, जिसमें पंद्रह असिस्टेंट प्रोफेसर का चयन एक खुली कठोर चयन प्रक्रिया के थ्रू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थानों को नोडल सेंटर बना के इसका चयन किया गया था। इसमें जितने भी लोग शॉर्टलिस्ट हुए थे, सबका शिक्षा आईआईटीज और एनआईटीज से हुआ है। सब आईआईटीज और एनआईटीज के अलमनस हैं। और <clears throat> ये प्रोजेक्ट ऐसा डिज़ाइन था कि तीन सालों तक इसमें शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा ये सारे असिस्टेंट प्रोफेसर्स को सैलरी दी जाएगी। तत्पश्चात एक सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन था, जिसके तहत एक सस्टेनेबिलिटी प्लान बननी थी कि पोस्ट प्रोजेक्ट पीरियड इन सारे असिस्टेंट प्रोफेसर का समायोजन विभिन्न जो 20 लो इनकम स्टेट्स हैं जिसमें हम लोग सर्व कर रहे हैं, उसमें हम लोगों का समायोजन स्टेट गवर्नमेंट के माध्यम से होगा। ये प्रोजेक्ट सितंबर 2020 में समाप्त होने वाला था और उसके बाद समायोजन होना था, बट कुछ कारणों से इसमें दो बार जो है छः छः महीने की वृद्धि हुई और और अभी ये थर्टी सितंबर 2021 को ये समाप्त होने को है।
कोई जॉब ये बता देना कि किस यूनिवर्सिटी किस कॉलेज में जॉब है, कहाँ पे सारी सीटें खाली है। एन I Ts, I I T हर जगह पे खाली हैं, सीटें भरी नहीं जा रही हैं पिछले तीन चार साल। और कोरोना काल में जो वैकेंसी निकली भी थी उन पे भी जो है हमने एप्लीकेशन किया, आज तक वो सिलेक्शन नहीं हुआ, सब रुक गई हैं।
मेरा कहना यही है कि बहुत मुश्किल होता है क्योंकि एक टीचर को सिर्फ काम नहीं होता है पढ़ाना बच्चों को। जो हम पढ़ा रहे हैं, एक घंटे का लेक्चर जो हम ले रहे हैं उसके लिए हम एटलीस्ट दो घंटे का इनपुट देते हैं, तैयारी करते हैं, लेक्चर प्रिपेयर करते हैं, मटेरियल तैयार करते हैं, स्टूडेंट्स को वो सारा मटेरियल ऑनलाइन प्रोवाइड करते हैं आजकल तो। तो ऑनलाइन टीचिंग में एक टीचर का रोल ज़्यादा बढ़ जाता है और वहाँ पे हम लोगों को इतने इनपुट देने पड़ते हैं जहाँ पे हमारी एक हफ्ते में पूरी तैयारी करनी पड़ती है हमें हर एक लेक्चर के लिए।
तो अगर मैं अपना आईआईटी का एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद भी मैंने अपना एमटेक आईआईटी खड़गपुर से किया है कंप्यूटर साइंस में से, तो अगर मैंने इतनी अच्छी जगह से पढ़ाई करने के बाद भी अगर मुझे यहाँ पे सड़क पे बैठना पड़ रहा है और गवर्नमेंट को बोलना पड़ रहा है कि आप हमारी जॉब बचाइए, जबकि हम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है। और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये वही मतलब जो गवर्नमेंट ने जो नीति आयोग का जो रिपोर्ट आया था उसी में ये सब मेंशन है कि हम लोगों ने अच्छा काम किया है।
देखिए, हमारे कॉलेज में लगभग 25 फैकल्टी है और 70 से 75 परसेंट तक हम एकेडमिक जो लोड है वो बियर करते हैं। अगर अच्छा यही नहीं तो हमारे कॉलेज में पाँच जो है वो एचओडी के पोस्ट पे है अलग अलग डिपार्टमेंट में।
अगर ये फैकल्टी या हम यहाँ से चले जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि हमारे डिपार्टमेंट को देखने वाला उस तरह का, का कोई नहीं है जिसके पास चार साल का एक्सपीरियंस और उसने जो एकेडमिक डेवलपमेंट किया तो शायद वो कंटिन्यू भी नहीं रख पा रख पाएगा। जैसा हम हमारे डिपार्टमेंट में बात करें तो हम अकेले ही फैकल्टी हैं। ऐसे इसमें हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया हुआ है तो उसकी आइडिया तो नए फैकल्टी को नहीं है। अगर हम वहाँ से चले जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि बच्चों का बड़ा नुकसान गया के ही नहीं, पूरे बिहार के बच्चों का नुकसान वहाँ पे होगा।
अगर हम यहाँ पर बैठकर अपना टाइम यहाँ दे रहे हैं, और मैं अपना स्पेशली अगर केस बताऊँ तो मुझे टू एंड फ्रो पाँच घंटे लगते हैं ट्रैवल करने के लिए यहाँ पर। तो मैं ट्रैवल भी कर रही हूँ, यहाँ पर बैठी भी हूँ और साथ साथ मुझे क्लासेस का भी देखना है। तो ऑब्वियसली मैं उतना इनपुट नहीं दे पाऊँगी जो मैं एक्चुअली सिर्फ क्लासेस लेते टाइम देती थी।
अब बढ़ते हैं पंजाब में सियासी फेरबदल की ओर। कैप्टन अमरिंदर सिंह के इस्तीफे के बाद आज पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में चरणजीत सिंह चन्नी ने नए मंत्रिमंडल के कई नए चेहरों के साथ शपथ ली। चन्नी के साथ साथ विधायक सुखजिंदर सिंह रंधावा और ओम प्रकाश सोनी ने भी राज्य के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। तीन बार विधायक रहे चन्नी पंजाब के पहले दलित मुख्यमंत्री हैं। वह रूपनगर जिले के चमकौर साहिब विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। राज्य में अगले साल फरवरी मार्च में विधानसभा चुनाव होंगे, जिसे देखते हुए कांग्रेस का चन्नी को मुख्यमंत्री की कमान सौंपने के कई राजनीतिक अर्थ तलाशे जा रहे हैं। 2017 में बनी कैप्टन अमरिंदर सिंह की अगुवाई में कांग्रेस की सरकार में चन्नी टेक्निकल एजुकेशन और इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग मंत्री थे। अब रुख करते हैं कर्नाटक का, जहां मुख्यमंत्री बस, बसवराज बोम्मई और राज्य के भाजपा नेताओं को धमकी देने के आरोप में हिन्दू महासभा के राज्य महासचिव को अपने दो और कार्यकर्ताओं के साथ मैंगलुरु से गिरफ्तार किया गया। इन तीनों दक्षिणपंथी कार्यकर्ताओं पर राज्य में सरकारी जमीन पर बने अवैध मंदिरों को ध्वस्त करने या वहां से हटाने के लिए कोर्ट की निगरानी में चलाए जा रहे अभियान को लेकर भाजपा नेताओं को धमकी देने का आरोप है। बताया जा रहा है कि मुख्य आरोपी धर्मेंद्र सुरखतल ने 18 सितंबर को हिन्दू महासभा की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई व पूर्व सीएम बीएस येदियुरप्पा पर मैसूरू के नंजनगुड़ इलाके में एक मंदिर को ध्वस्त करने को लेकर निशाना साधा था। आपको बता दें कि अपनी टिप्पणी में आरोपी ने ऐसा कुछ कह दिया कि राज्य में भाजपा सरकार ने अपने सहयोगी दल कहे जाने वाले हिन्दू महासभा के राज्य महासचिव व उनके अन्य कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई कर डाली। मुख्यमंत्री को धमकी देते हुए उसने कहा था, हमने गांधी को नहीं बख्शा तो आप कौन हैं?
धर्मेंद्र के साथ ही उनके सहयोगी राजेश पवित्रन और प्रेमू पुलाली को गिरफ्तार किया गया। मैंगलुरु पुलिस ने उनके खिलाफ आईपीसी की धारा 120 बी व एक सौ तिरपन ए सहित अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया है। अब बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश में तूफानी रफ्तार से फैले एक अनजाने बुखार की तरफ, जिसकी गुत्थी सुलझाने में योगी सरकार बुरी तरह फेल दिखाई पड़ रही है। उत्तर प्रदेश के कानपुर में एक रहस्यमयी वायरल बीमारी तेजी से अपने पांव पसार रही है, जिसके चलते कई जगह दर्जन भर लोगों की मौत हो चुकी है। इस बुखार से ग्रसित लोगों को कई जानी मानी बीमारी जैसे डेंगू, मलेरिया आदि का टेस्ट करवाया गया, परंतु चौंकाने वाली बात यह है कि वह सब निगेटिव आए। सबसे भयावह बात यह है कि यूपी में सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर भी हैरान है कि आखिर यह कौन सा वायरल संक्रमण है जिसके जानलेवा वेरिएंट को वह नहीं समझ पा रहे। सरकारी अस्पतालों के बाहर जुट रही रोगियों की भीड़ इस बात की पुख्ता तस्दीक दे रही है कि इस बुखार का प्रकोप कितना ज्यादा है, जिस पर काबू पाने में स्वास्थ्य महकमा फेल होता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि फिरोजाबाद जिले में भी चिकनगुनिया और डेंगू जैसी बीमारियां कई लोगों को अपनी चपेट में ले चुके हैं। वहां इनसे मरने वालों की संख्या बासठ हो गई है। इस बीच नए रूप में स्क्रब टाइफस और लेप्टोस्पायरोसिस जैसी बीमारियों ने भी तेजी से दस्तक दे रही है। देखने वाली बात होगी कि यूपी को की पहली से चरमराई स्वास्थ्य व्यवस्था इन बीमारियों से कैसे निपटती है। अब सबसे आखिर में हम बात करेंगे कोरोना की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के तीस हजार दो सौ छप्पन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में दो सौ पंचानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। अब तक देश भर में कोरोना से पीड़ित तिरालीस हजार नौ सौ अड़तीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इस तरह से देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर शून्य दशमलव नौ पाँच फीसदी यानी तीन लाख अठारह हजार एक सौ इक्यासी हो गई है। गौर करने वाली बात यह है कि देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक अस्सी करोड़ पचासी लाख अड़सठ हजार एक सौ चौवालीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से सैंतीस लाख अठहत्तर हजार दो सौ छियानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।